What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज का लेक्चर काफी इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। आप लोग इसको और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा ताकि वीडियो के एंड में जो क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूं उनके आंसर आप लोग दे सकें। इससे आप लोग भी कॉन्फिडेंट फील करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि लेक्चर को टकटकी लगाकर आप लोगों को सुनना है, ठीक है। तो वीडियो के एंड में आप लोगों से रिवीजन क्विज होगा। तो पहले डे देखेंगे, फिर न्यूज देखेंगे और फिर रिवीजन क्विज देखेंगे। तो ये हमारा पैटर्न रहने वाला है। तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to study lover family. सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट डे के बारे में, जिसको बोलते हैं यहाँ पर नेशनल नेशनल एपिलेप्सी डे, ठीक है। तो इसका मतलब होता है मिर्गी डे, यानी कि मिर्गी आप लोगों ने सुना होगा, उस पर्टिकुलर इंसान को मिर्गी के दौरे आते हैं, ठीक है। तो ये जो मिर्गी होती है ये एक इनडायरेक्ट वे में अगर इसको बोला जाए थोड़ा सा, तो ये माइंड का डिसऑर्डर होता है, यानी कि हमारे माइंड में कुछ इस तरीके की कुछ चीजें सिचुएशन क्रिएट हो जाती है जिसकी वजह से बॉडी में मिर्गी के एक तरीके से आप लोगों को दौरे देखने को मिलते हैं। इसको सीजोर या फिर फिट्स, जो बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक आप लोगों को देखने को मिलेगी, होता क्या है, हमारा जो माइंड रहता है उसके अंदर जो न्यूरॉन्स होते हैं, ब्रेन सेल्स आप लोग बोलिए इसको, बेसिकली काफी लार्ज स्केल पर डिस्चार्ज होती है वहां पर। इसकी वजह से यहाँ पर जो बॉडी है वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पाती है। देखिए अगर आप लोगों की जैसे हाथ है, हाथ में अगर थोड़ी सी आप लोग सुई चुभोएंगे, जैसे कि डॉक्टर के जाते हैं इंजेक्शन लगाते हैं, तो वो जो इंजेक्शन लगता है तो तुरंत आप लोगों को वहां पर दर्द होता है। ये कैसे होता है, पहले वहां पर जैसे इंजेक्शन लगता है हमारी बॉडी में से जो बेसिकली जो उसका कनेक्शन रहता है डायरेक्ट माइंड के साथ में रहता है, तो माइंड तक वो चीजें पहुंचती है और तुरंत आप लोग उसको बेसिकली आप लोगों को दर्द फील होता है। कोई सुई आप लोगों के हाथ में चुभ हो रहा है, आगे आप लोगों की जो फिंगर होती है तो तुरंत आप लोग हाथ पीछे खींच लेते हैं, ठीक है। तो with in fraction of second तो हमारा जो बॉडी का जो कनेक्शन होता है माइंड के साथ में वो ये सारी चीजें कराता है। तो अगर इसमें कहीं पर कोई दिक्कत आ जाए तो फिर चीजें ढंग से नहीं हो पाएगी। तो मिर्गी का जो दौरा होता है कहीं ना कहीं इस तरीके जो कनेक्शन होते हैं उनको भी कहीं ना कहीं डिस्कनेक्ट करने का काम करता है और माइंड जो है वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से बॉडी का जो कनेक्शन है उसके साथ से हटने लगता है। कई सारे ऐसे भी लोग देखे होंगे आप लोगों ने जिनके हाथ जो है हिलते रहते हैं, वो रोक भी पाए तो रुक नहीं पाते हैं। तो कई सारी ऐसी जो चीजें होती हैं, सारे जो बॉडी का माइंड के साथ में जो कनेक्शन है जब वो कटने लगता है तब ऐसी हरकतें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। इंपॉर्टेंट न्यूज है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, खासकर अगर आप लोग जैसे इकोनॉमी के फील्ड या फिर बैंकिंग के एग्जाम की तैयारी करें तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले आते हैं। हमारी कंट्री में जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि काफी सारी जो पॉलिसीज होती हैं उसके ऊपर ध्यान रखते हुए अपनी पॉलिसीज को डिक्लेयर करता है। खासकर जब बात करते हैं कई सारी रिपोर्ट्स जैसे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा डिक्लेयर की जाती है कि हमारी कंट्री की कैसी व्यवस्था चल रही है, अर्थव्यवस्था कैसी है हमारी कंट्री की। तो हम लोग यहाँ पर बात करें स्टेट ऑफ द इकोनॉमी. तो अगर आप लोगों से कोई पूछे स्टेट ऑफ द इकोनॉमी यहाँ पर अभी रिसेंटली जो चैप्टर ऐड किया गया हमारी कंट्री में, तो किसके द्वारा यहाँ पर ऐड किया गया है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ऐड किया गया है, जो उसकी मंथली जो बुलेटिन होती है। अगर आप लोग आरबीआई की तैयारी करते हैं या फिर बैंकिंग की तैयारी करते हैं तो ये चीज आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए। तो यहाँ पर बात की जा रही है इसके द्वारा जो मंथली जो बुलेटिन यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है उसके बारे में। तो यहाँ पर आरबीआई के द्वारा स्टार्ट किया गया है now casting. Now casting यहाँ पर या फिर इसको आप लोग बोल सकते हैं the prediction of the present और the very near future of the state of economy, यानी कि आज की डेट में हमारी कंट्री की अर्थव्यवस्था की कंडीशन कैसी है और आने वाले जल्दी से टाइम के अंदर अंदर, यानी कि जो अभी आने वाला टाइम जो है उसमें कैसी कंडीशन हमारी कंट्री की अर्थव्यवस्था की रहने वाली है, तो उन सब चीजों के बारे में यहाँ पर यह बात करता है। तो इसी के चलते यहाँ पर यह प्रस्तुत किया जाता है कि इसके द्वारा आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है हमारी कंट्री का उसके द्वारा। अभी रिसेंटली जो यहाँ पर फर्स्ट जो now cast यहाँ पर प्रिडिक्शन अभी इसके द्वारा स्टार्ट किया गया है, तो ये यहाँ पर सेकंड जो क्वार्टर है जुलाई, अगस्त और सितंबर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए जैसे कि अप्रैल, मई, जून, ठीक है, तो पहला क्वार्टर हो गया जुलाई, अगस्त, सितंबर, दूसरा क्वार्टर हो गया अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीसरा क्वार्टर हो गया, और फिर इसके बाद में दिसंबर से बाद में जनवरी, फरवरी, मार्च चौथा क्वार्टर हो गया। तो चार क्वार्टर होते हैं, तो हम लोग यहाँ दूसरे क्वार्टर के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें बोला गया इसके द्वारा कि 8.6 का प्रेडिक्शन लगाया गया हमारी कंट्री की जो इकोनॉमिक कंडीशन रहने वाली है। तो ये सारी बातें जो बताता है कौन बताता है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर ये प्रेडिक्शन लगाता है। तो थोड़ा सा सेंट्रल बैंक के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, हमारी कंट्री का central bank reserve bank of India जब बनाया गया था तो ये 1935 में बनाया गया था फर्स्ट अप्रैल को, ठीक है। इसी के साथ में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो नेशनलाइज किया गया ये किया गया था 1949 में, यानी कि जब हमारी कंट्री आजाद हुई इसके बाद में इसको नेशनलाइज कर दिया गया। पहले इसका हेडक्वार्टर कोलकाता के अंदर था, बाद में इसका ट्रांसफर करके ये आप लोगों को पता है आज के में मुंबई के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। हेडक्वार्टर जो है reserve bank of India Mumbai जो ट्रांसफर किया गया वो 1937 में यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर ट्रांसफर किया गया। पहले जो उसके गवर्नर थे यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो फर्स्ट गवर्नर थे वो थे यहाँ पर ये सर ओसबोर्न स्मिथ, ठीक है। तो ओसबोर्न स्मिथ जो थे यहाँ पर ये नाम कई बार आप लोगों से पूछा गया है। प्रेजेंट टाइम में कौन गवर्नर है यहाँ पर, ये शक्तिकांत दास। इनसे पहले कौन गवर्नर थे वो आप लोग बताइए जो काफी न्यूज में रहते हैं, ये एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। और आजादी के बाद पहले गवर्नर कौन थे ये भी आप लोग बता सकते हैं। तो एक क्वेश्चन है जिनका आंसर आप लोगों को देना है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है यहाँ पर ये बात कर रहा है स्पेस एक्स के बारे में। स्पेस एक्स जो है वो इलोन मस्क की कंपनी है यूएसए के अंदर में। इसके द्वारा अभी यहाँ पर क्रू ड्रैगन स्पेस क्राफ्ट जो है वो लेफ्ट किया गया, यानी कि उठाया गया यहाँ पर नासा का जो कैनेडी स्पेस सेंटर है फ्लोरिडा के अंदर, यहां से इसके द्वारा ये अपना प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है। तो इसके द्वारा चार लोग जो लोग हैं उनको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में पहुंचाया गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो भी मिशन लॉन्च किया गया है तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए इसको लॉन्च किया गया है। अगर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में आप लोगों से बात करूं तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का ये उपकरण यहां पर स्पेस के अंदर रखा गया है, जहां पर अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन जाता है तो रिसर्च स्टडी करने के लिए स्पेस के बारे में यहां पर चीजें बेसिकली की जाती हैं, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, आप लोगों ने सुना भी होगा कई बार कि लोग जो है छह छह सात सात महीने तक रहकर यहाँ पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में आ रहे हैं, तो इसी स्पेस स्टेशन की बात की जाती है, ठीक है।
यहाँ पर कंडीशन बहुत एक तरीके से टफ रहती है। आप लोग प्रॉपर वे में अगर सोना होता है तो अपने आप को बांध कर सोना होता है, क्योंकि यहाँ पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो यहाँ पर काम नहीं करता है इस पर्टिकुलर स्पेस स्टेशन के अंदर। अगर आप लोग कुछ खाएंगे पिएंगे वो भी आप लोगों के मुंह में डायरेक्ट नहीं जाएगा, इसलिए नली लगाकर मुंह में आप लोगों को चीजें पहुंचानी पड़ेंगी। तो ये सारा काम होता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में कि रिसर्च की जाती है, बेसिकली स्टडी की जाती है स्पेस के बारे में। तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोगों से यहाँ पर बेसिकली ये बात की जा रही है। तो अभी इलोन मस्क के द्वारा यहाँ पर अपना जो मिशन लॉन्च किया गया है, तो ये याद रखिएगा मिशन जो है वो पार्ट है नासा का जो कमर्शियल क्रू प्रोग्राम है, यानी कि जो वहां पर भेजे जाते हैं बेसिकली मेंबर, और उनके द्वारा जो स्टडी की जाती है उसका ये पार्ट है। इसी के साथ में यहाँ पर ये एक तरीके से एक्सेस की जाएगी स्पेस की ईजियर तरीके से, ताकि एक तरीके से जो अच्छे तरीके से आप लोग वहां पर चीजों को ट्रांसपोर्ट कर सके और इनेबल कर सके जो साइंटिफिक रिसर्च है उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर में। कई सारी ऐसी फ्लाइट लॉन्च की जाने वाली आने वाले टाइम में, थ्री फ्लाइट लॉन्च की जाने वाली है 2020-21 में, तो ये पहली फ्लाइट है यहाँ पर। तो क्रू वन जो है ये फर्स्ट जो ऑपरेशनल फ्लाइट है यहाँ पर स्पेस एक्स के जो Crew Dragon spacecraft on Falcon nine के थ्रू। आगे आने वाले टाइम में कई और सारी ऐसी फ्लाइट आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो यानी कि ये स्टार्टिंग फेज है, तो आगे कई सारी और अच्छी अच्छी स्टडी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी इस पर्टिकुलर मिशन के तहत। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यहाँ पर ये बात की जा रही है हमारी कंट्री में जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है उसके द्वारा कई सारे मेजर्स लिए गए हैं ताकि हमारी कंट्री की जो अर्थव्यवस्था है उसको एक सही डायरेक्शन दी जा सके। तो उसी के चलते अभी यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत का 3.0 यानी कि तीसरा वर्जन यहाँ पर अभी स्टार्ट किया गया है, जिसके तहत यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत के तहत चीजें आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है हमारी कंट्री में, ताकि कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी को बढ़ाया जा सके और अपनी कंट्री को और सही डायरेक्शन में लेकर आगे चल सके। तो इमरजेंसी क्रेडिट लाइन गारंटी जो स्कीम है यहाँ पर, इसके तहत यहाँ पर जो micro small and medium enterprise है, तो ये इस तरीके से जैसे कि एमएसएमई है, ठीक है, इसी के साथ में मुद्रा यानी कि मुद्रा के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर प्रधानमंत्री जो हमारी कंट्री मुद्रा योजना लॉन्च की गई थी उसके बारे में बात की जा रही है। तो ये लेबर और ब्यूरो के अंडर जो कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर और एम्प्लॉयमेंट है उसके अंडर में यहाँ पर काम करते हुए नजर आते हैं, ताकि हमारी कंट्री में जो सिचुएशन है उसको सही डायरेक्शन में हैंडल किया जा सके और जिनको जो जो लोन चाहिए, जैसे शिशु हो गया, किशोर हो गया, तरुण हो गया, तो इस तरीके से सेक्शन में इनको डिवाइड किया गया था और यहाँ पर इनको लोन प्रोवाइड कराया जा सके और हमारी कंट्री में जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है उनको बढ़ाया जा सके। इसी के साथ में यहाँ पर इंडिविजुअल अगर कोई लोन लेना चाहता है तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो यहाँ पर 31 मार्च 2021 तक बढ़ा दिया गया है, ताकि हमारी कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग या फिर जो भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड या फिर दूसरी जो भी एक्टिविटी है वो कंटिन्यूअस चलती रहे और लोगों के हाथ में जॉब रहे। दस मोर जो चैंपियन सेक्टर हैं वो भी यहाँ पर कवर किए जाएंगे इसके अंदर, ताकि इस स्कीम को और अच्छे से इंप्लीमेंट की जा सके। बेसिक पर्पज इनका यही है, जब से हमारी कंट्री की जो अर्थव्यवस्था है वो काफी ज्यादा बेकार हुई है, तो उसके चलते यहाँ पर एक पर्पज ये रहता है कि ताकि हमारी कंट्री की जो अर्थव्यवस्था है उसको अच्छे से सुधारा जा सके और इसी के चलते जो अर्थव्यवस्था सुधरेगी तो आप लोग ये समझिए, मान लीजिए पर्टिकुलर एरिया में कोई काम करना स्टार्ट कर दिया है, तो काम करना स्टार्ट कर दिया तो वहां पर फिर क्या होगा, फिर उस पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि लोगों को जॉब मिलती हुई नजर आएगी। तो जितनी ज्यादा जॉब मिलेगी उतनी अच्छी चीजें फिर आप लोगों के लिए आगे बढ़ती हुई नजर आएंगी, लोगों के लिए और ज्यादा काम होते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो ये चैंपियन सेक्टर जैसे कि आप लोग जानते हैं कि टेक्नोलॉजी एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें या टूरिज्म के बारे में बात करें, हॉस्पिटैलिटी के बारे में बात करें, इसी के साथ में मेडिकल जो रिलेटेड चीजें हैं उनके बारे में बात करें, तो ये चैंपियन सेक्टर है हमारी कंट्री में जिनको सही तरीके से इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाती है। तो ये आज की डेट में बढ़ाए भी जा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया ये सारे जो चैंपियन सेक्टर हैं इनको अच्छे से कवर करने की कोशिश की जाती है, क्योंकि ये अच्छे से चलेंगे तो काफी सारा सेक्शन अपने आप में ही कवर हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। तो चैंपियन सेक्टर जो यहाँ पर बोला गया टेन मोर चैंपियन सेक्टर, तो चैंपियन सेक्टर कौन से हैं उनके बारे में थोड़ा सा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट यहाँ पर फोकस दिया जा रहा है हमारी कंट्री की फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा फिर से यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेप के बारे में बात की जा रही है, और ये भी आत्मनिर्भर भारत अभियान तीन के तहत यहाँ पर जो हमारी कंट्री में जो जॉब क्रिएशन के थ्रू यहाँ पर काम करने की कोशिश की जा रही है। आप लोगों को पता है EPFO के बारे में, जिसके लिए आप लोग एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं, इंप्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जो है हमारी कंट्री में, ये बेसिकली यहाँ पर जो स्टेब्लिश की गई है, इसमें नए इंप्लॉय जो यहाँ पर एंटर किए जाते हैं तो अब उनको विदाउट रजिस्ट्रेशन EPFO के तहत भी यहाँ पर जिनकी जॉब लॉस हो चुकी है स्कीम का फायदा यहाँ पर मिल पाएगा। जो स्कीम है वो एक अक्टूबर 2020 से लेकर ये 30 जून 2021 तक चलने वाली है। एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है यहाँ पर वो बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड कराएगी सब्सिडी, और इसी के साथ में जब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट करेंगे तो दो साल के लिए यहाँ पर ये इसके पर्टिकुलर पार्ट बनकर रह पाएंगे। बेनिफिशरी जो है यहाँ पर वो ज्वाइन कर सकते, जो कोई भी एनी न्यू एम्प्लॉय ज्वाइन कर सकता है EPFO registration establishment on monthly जो वेज है उसकी पंद्रह हजार, ये पंद्रह हजार या फिर इससे कम है, ठीक है। ये वैलिडिटी यहाँ पर रहेगी इसकी बेसिकली पंद्रह हजार या फिर इससे कम यहाँ पर देखने को मिले तो ये जून 2021 तक इसकी यहाँ पर ये वैलिडिटी यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। तो इसके तहत फिर आगे फायदे मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। तो आत्मनिर्भर भारत जो रोजगार योजना है उसके तहत यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो कार्यक्रम है वो भी आप लोगों को चलता हुआ नजर आएगा। कुणाल कामरा हमारी कंट्री में एक कॉमेडियन है, स्टैंड अप कॉमेडियन आप लोग बोल सकते हैं। तो ये पर्टिकुलर जो पर्सनैलिटी है ये खासकर प्रेजेंट गवर्नमेंट या फिर कई सारे जर्नलिस्ट पर यहाँ पर इनके द्वारा कई सारी कॉमेडी की गई। तो रिसेंटली अभी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का चार्ज लगा दिया गया उनके एक ट्वीट की वजह से उनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और यहाँ पर अर्णब गोस्वामी जिनकी रिसेंटली अभी बेल हुई है उनके ऊपर भी यहाँ पर एक तरीके से कुमाल कार, जो कुणाल कामरा है उनके द्वारा इनके लाइफ से रिलेटेड भी यहाँ पर कई सारी चीजें इशू चल रहे हैं, जाकि इनके द्वारा जब ये एक फ्लाइट में जा रहे थे तो इनका इंटरव्यू लिया गया था, जबकि इंटरव्यू देना चाह भी नहीं रहे थे, तो जबरदस्ती इनके साथ में की जा रही थी। अगर बात करें यहाँ पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट के बारे में 1971 के, तो इसके बारे में अगर आप लोगों से बात करें तो ये सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है और क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है। सिविल का मतलब होता है अगर कोई एडमिनिस्ट्रेशन में हस्तक्षेप अगर कोई वैसे नहीं, सिविल का मतलब आप लोगों को देखने को मिलेगा अगर किसी को बुलाया और वो वहां पर नहीं जा रहा है, ठीक है, तो एक तरीके से ये सिविल कैटेगरी में आता है। पर लेकिन अगर कोई एडमिनिस्ट्रेशन में हस्तक्षेप कर रहा है, उसकी कार्यकारी को रोक रहा है, तो क्रिमिनल कैटेगरी में आप लोगों को यहां पर देखने को मिल जाता है। तो सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो एक तरीके से डिसोबीडिएंट करना कोई जजमेंट का, ठीक है, किसी डिग्री किसी ऑर्डर का कोर्ट के द्वारा, ठीक है, तो इसी कोर्ट के द्वारा एक तरीके से जो भी एक्टिविटी की जाती है, ठीक है, तो उसके एक तरीके से उसको क्रिटिसाइज करना गलत तरीके से, तो वो सारी चीजें आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी। बाकी क्रिमिनल में तो ये हो गया कि बिल्कुल जाकर उसकी कार्यक्रम जो भी है कोर्ट का जो चलता है उसके अंदर जाकर इंटरफेयर करना, तो यहां पर सिविल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यहां पर इनके ऊपर लगाया गया। प्रशांत भूषण के ऊपर क्रिमिनल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यहां पर लगाया गया था, क्योंकि उन्होंने जो कार्य करनी है यहां पर एक तरीके से कोर्ट की उसके ऊपर ही क्वेश्चन मार्क उठाया था, उसके ऊपर ही उनके द्वारा टिप्पणी की गई थी, तो वो पर्टिकुलर अलग चीज थी और ये यहाँ पर अलग चीज है, ठीक है। तो दोनों को आपस में कंफ्यूज नहीं करना है। तो सिविल मैंने आप लोगों को बताई थी। यहाँ पर अगर क्रिमिनल के बारे में आप लोगों से बात करूं तो आप लोग देखते हैं एक स्कैंडलाइज किया जाना चीजों को, एक तरीके से प्रेजुडाइज तरीके से इंटरफेयर करना, एक तरीके से चीजों में, और एक उल्टी सीधी चीजें, यानी कि एक तरीके से किसी साइन के थ्रू, रिटर्न के थ्रू, स्पोकन वर्ड के थ्रू यहाँ पर एक तरीके से कोर्ट को एक तरीके से डिफेम करने की कोशिश करना, वो सारी चीजें क्रिमिनल कैटेगरी में आ जाती हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यह है पनडुब्बी के बारे में। पनडुब्बी किसी भी कंट्री की अगर आप लोग बात करें नेवल फोर्स के बारे में काफी बड़ा रोल प्ले करती है। आप लोग समझ सकते हैं कि पनडुब्बी जो है पानी के नीचे नीचे चलती है और खासकर अगर आसपास में कोई ऐसी एक्टिविटी है, किसी के ऊपर अटैक करना है, कोई हमारे कंट्री के वाटर में आने की कोशिश कर रहा है, उसमें सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ से भी यूज किया जाता है। तो इंडियन नेवी के द्वारा अभी यहाँ पर फिफ्थ कालावेरी जो class diesel electric attack submarine है, सबमरीन बोलते हैं, जिसका नाम है आईएनएस, आईएनएस यह वागिर, ठीक है। तो यहाँ पर वागिर जो है आईएनएस है यहाँ पर, ये अभी इसको लॉन्च किया गया मुंबई के अंदर में। इंडियन नेवल शिप जो है आईएनएस वागिर, ठीक है। तो ये फिफ्थ है यहाँ पर जो सिक्स कालावेरी जो सबमरीन है हमारी कंट्री में जो बेसिकली स्टार्ट की गई थी। तो हमारी कंट्री में जो पब्लिक सेक्टर शिप बिल्डिंग है जो कि यहाँ पर मझगांव डॉक लिमिटेड है मुंबई के अंदर में, इसके द्वारा ये एक्टिविटी की जा रही है। इससे पहले अगर बात करें आप लोग यहाँ पर देखते हैं तो आईएनएस कलावरी, आईएनएस कंदारी, ठीक है, आईएनएस क्रांज, आईएनएस विला, आईएनएस ये है यहाँ पर विगेसरी, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से इनके नाम यहाँ पर रखे गए हैं जो कि पर्टिकुलर पैटर्न में लॉन्च की जा रही है और कहीं ना कहीं हमारी कंट्री की जो नेवल फोर्स की जो पावर है उसको भी दिखाने की कोशिश इनके थ्रू की जाती है। हमारी कंट्री में अगर आप लोग मैप देखेगा अपनी कंट्री का, तो हमारी कंट्री के जो राज्य हैं, जो खासकर अगर बात करें जो ओशन वाले रीजन से जो टच करते हैं, तो आप लोगों को नौ राज्य ऐसे देखने को मिलेंगे, जैसे गुजरात हो गया एक, महाराष्ट्र दो, गोवा तीन, कर्नाटका चार, केरला पांच, तमिलनाडु छह, आंध्र प्रदेश सात, उड़ीसा आठ और ये हो गया यहाँ पर वेस्ट बंगाल नौ। तो टोटल नौ राज्य ऐसे हैं हमारी कंट्री के जो कि यहाँ पर पानी के साथ में टच करते हैं। तो कोस्टल बाउंड्री जो है हमारी कंट्री की, उसको सिक्योर करने का काम यहाँ पर नेवल फोर्स करती है। तो इसलिए यहाँ पर जरूरी है कि इन पर्टिकुलर एरिया को सिक्योर रखा जा सके ताकि कोई भी उल्टी सीधी दुर्घटना हमारी कंट्री में न घटे। तो उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर ये एक्टिविटी आप लोगों को देखने को मिल रही है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज यहाँ पर निकल कर आ रही है झारखंड से। झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा अभी एक रिजोल्यूशन पास किया गया है और ये रिजोल्यूशन पास करके सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में भेजा गया है कि जो सरन रिलीजन है, S A R N A, Sarna बोल सकते हैं आप लोग, जो सरना रिलीजन है यहाँ पर, ये सरना रिलीजन को जो सेंसस 2021 में इंक्लूड करने की बात की जा रही है, S A R N A, ठीक है। तो सरना जो बेसिकली है ये क्या रिलीजन है, तो पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कौन से राज्य से रिलेटेड है, फिर ये पता होना चाहिए। तो सरना जो रिलीजन है ये झारखंड से रिलेटेड है। इसमें काम क्या किया जाता है, इसमें बेसिकली नेचर के साथ में कनेक्टिविटी दिखाने की कोशिश की जाती है, यानी कि जैसे जल की पूजा करना, जमीन की पूजा करना, जंगल की पूजा करना, पेड़ पौधों की, तो ये सरना विलेजन विलेज सरना रिलीजन के अंदर आते हैं, ठीक है। तो सरना जो रिलीजन है बेसिकली यहाँ पर ये एक तरीके से जो नेचर के साथ में कनेक्टिविटी आप लोग यहाँ पर दिखाता है। तो जंगल की एक तरीके से पेड़ पौधों की, हिल्स की, इनकी पूजा की जाती है और फॉरेस्ट एरिया की पूजा की जाती है। तो ये मानते हैं कि लगभग 50 लाख के करीब जो ट्राइबल कम्युनिटी है एंटायर द कंट्री इस पर्टिकुलर रिलीजन से कनेक्टेड है। तो दो हजार ग्यारह सेंसस में जो बेसिकली बोला जा रहा है कि रिलीजन जो है एस 2011 के सेंसस में यहाँ पर इसी के तरीके से यहाँ पर ये एक तरीके से नोट एक कोड की तरीके से इसको यूज नहीं किया गया था, पर 2021 का जो सेंसस आने वाला है उसमें प्रॉपर तरीके से इसको इंक्लूड करके चला जाए। जैसे क्रिश्चियन जैसे क्रिश्चियन हो गया, इस्लाम हो गया, सिखिज्म हो गया, हिंदुज्म हो गया, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर सरना जो है इसको भी यहाँ पर इसके अंदर इंक्लूड करने की बात की जा रही है। तो कौन से राज्य से निकल कर रहा है, यह झारखंड से रिलेटेड, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा, ऐसे क्वेश्चन तो आप लोगों से डायरेक्ट पूछ ले जाते हैं जो नेचर से रिलेटेड है। तो झारखंड ये देखिए आप लोग ऊपर हो गया, बिहार नीचे हो गया झारखंड, ठीक है। तो झारखंड बिहार से अलग किया गया था, कब अलग किया गया था ये ईयर तो कम से कम आप लोगों को बताना पड़ेगा, तो कमेंट बॉक्स में ईयर बताएगा किस ईयर में झारखंड जो था वो बिहार से अलग किया गया था। तो यहाँ पर इसी के अंदर जो ट्राइबल कम्युनिटी है, खासकर पूरी कंट्री के अंदर हालांकि आप लोगों को देखने को मिलेगा जो इस पर्टिकुलर एक्टिविटी को फॉलो करते हैं, तो आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं। तो हल्का सा आइडिया माइंड में रखिए इसके बारे में। तो देख लेते हैं आज हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया है आज। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों ने एक इंपॉर्टेंट डे के बारे में जाना, इसके बाद में मैंने आप लोगों से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड कुछ न्यूज आप लोगों के सामने यहाँ पर डिस्कस करी जो कि काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर न्यूज थी, तो इसके बारे में हम लोगों ने देखा। कुछ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में भी हम लोगों ने जाना, ठीक है। इसके बाद में जो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया ये था बेसिकली नासा से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट के बारे में हम लोगों ने जाना। नेक्स्ट हम लोगों ने हमारी कंट्री में जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के बारे में बात की उसके बारे में हम लोगों ने जाना। इसी के साथ में नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज थी यहाँ पर, ये फिर से हम लोगों ने जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा जो चीजें लॉन्च की गई उसके बारे में समझा। नेक्स्ट जो हम लोगों ने न्यूज देखी कुणाल कामरा और यहाँ पर जो सिविल और जो क्रिमिनल कोड ऑफ कंटेम्प्ट है तो किसके बारे में जाना। इंपॉर्टेंट ये जरूर याद रखिएगा आप लोग यहाँ पर, ये अकॉर्डिंग टू जो जो हमारी कंट्री में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट है 1971 उसके हिसाब से सिविल और क्रिमिनल कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है। तो डायरेक्ट भी आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन इससे रिलेटेड बन सकता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में याद रखना। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर कालावेरी के बारे में जाना, बेसिकली पनडुब्बी के बारे में जाना बोलूँ तो अगर नॉर्मल भाषा में, ये इसके बारे में आप लोगों को जानने को मिला। इसी के साथ में जो नेक्स्ट न्यूज थी यहां पर हम लोगों ने रिलीजन के बारे में जाना। अच्छा एक क्वेश्चन आप लोग और बताइए, हमारी कंट्री में अगर मैं आप लोगों से पूछूं माइनॉरिटी के बारे में तो कितनी माइनॉरिटी है हमारी कंट्री में, ठीक है, तो उनके बारे में आप लोग थोड़ा सा एक बार जाकर सर्च कीजिएगा और फिर आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं पास्ट में भी। जो पास्ट में क्वेश्चन पूछे गए हैं तो इसका मतलब फ्यूचर में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो कोई रोक टोक तो है नहीं है, तो इसलिए जो पास्ट के क्वेश्चन रहते हैं उनको आप लोग जरूर प्रिपेयर कीजिए फ्यूचर के लिए, ठीक है। तो ये जरूरी है कि फ्यूचर के लिए आप लोग उनको अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। आइए अब क्विज है आप लोगों के सामने, अटेम्प्ट कीजिए, देखता हूं कितने अच्छे से आप लोगों ने सुना या फिर सो रहे थे <laughs> तो अच्छे से आप लोग इसको सुनिए एक बार। सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर लास्ट मंथली जो बुलेटिन है यहाँ पर नवंबर के महीने का, ये यहाँ पर बेसिकली नवंबर के महीने में अभी लॉन्च किया गया किसके द्वारा, जिसमें स्टेट ऑफ द इकोनॉमी के बारे में बात करते हैं। अगर बात करें यहाँ पर आरबीआई के बारे में तो आरबीआई के द्वारा यहाँ पर अभी स्टार्ट किया गया है। क्या स्टार्ट किया गया यहाँ पर ये आप लोगों को बताना है, जो मैंने अभी आप लोगों से डिस्कस किया। बेसिकली किस तरीके से कंडीशन समझ सकते हैं अपनी कंट्री की इकोनॉमी की, उसके बारे में बात की जा रही है। स्पेस एक्स के द्वारा यहाँ पर अभी जो बेसिकली लॉन्च किया गया है, तो कहां से इसको लॉन्च किया गया है, ये बेसिकली किसके थ्रू इसके लॉन्च किया गया है, जो कि यहां पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में कई सारे लोगों को पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। कौन सी मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा अनाउंस किया गया आत्मनिर्भर भारत जो 3.0 आप लोग बोल सकते हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किसके अंदर आता है, इसी के साथ में जो आईएनएस जो कालावेरी के बारे में हम लोगों ने बात की इनके बारे में, तो कहां से इसको लॉन्च किया गया है। तो ये क्वेश्चन है जिनके आंसर आप लोगों को यहाँ पर देने हैं।
तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने इसको अच्छे से एंजॉय किया होगा। अगर रियलिटी में आप लोगों ने यहाँ तक लेक्चर देखा है और यहाँ तक आप लोगों ने पेशेंस रखा है तो फीडबैक दिए बगैर मत जाइएगा। लेक्चर को तभी लाइक और शेयर करना है अगर आप लोगों को पसंद आता है, पसंद नहीं आता तो डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में बताना डिसलाइक क्यों किया है, ताकि आने वाले टाइम में लेक्चर को इंप्रूव किया जा सके। इसी के साथ में मेरे साथ में ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं। सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोग को मिल जाएंगे। और बाकी आंसर राइटिंग तो आप लोग कर ही रहे हैं, अच्छे से एक दूसरे का आंसर भी रिव्यू करते रहिए, क्योंकि अगर आप लोग अभ्यास करेंगे तो उसी से आप लोग एक परफेक्ट पर्सन बनेंगे, क्योंकि कोई भी मां के पेट से सीख कर नहीं आता है, बाहर आकर ही आप लोगों को अपनी मेहनत करनी होती है। तो हर एक पर्सन ऐसे ही पैदा होता है, तो आप लोग उनको देखिए किस तरीके से लोग मेहनत कर कर अच्छा अच्छा आंसर लिख रहे हैं। आप भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, तीन चार महीने अपना प्रैक्टिस कीजिए, आप लोग अपने आप को उसी पैटर्न में पाएंगे। तो ये चीजें थोड़ा सा कीजिए आप लोग, फिर देखिएगा रिजल्ट आप लोगों के सामने होगा। ओके, तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। तब तक के लिए।